लोकतंत्र का महापर्व लोकसभा चुनाव का आगाज हो चुका है और कई चरणों में मतदान भी हो चुके हैं। सभी पार्टियां अपने अपने दावे भी कर रही हैं और आरोप और प्रत्यारोप का जो दौर है वो लगातार जारी है। इस पे हमारे साथ खास चर्चा करने के लिए आम आदमी पार्टी से वरिष्ठ नेता Jaismeen Shah जी है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। लगातार देखा जाता है जब चुनाव आता है तो सभी पार्टियां बड़े बड़े दावे करती हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से भी दावे किए जाते हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से कहा गया कि यदि वो जीत के आते हैं तो दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाएगा, लेकिन ये कैसे संभव? अभी तो एलजी ऊपर में बैठे हैं।
देखिए, अगर दिल्ली को पूर्ण राज्य बनाना है तो इसका एकमात्र उपाय है कि हमें संविधान में जो धारा कहती है कि दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी या हाफ स्टेट है, उसको बदलना होगा। इससे पहले दिल्ली पूरी तरह से यूनियन टेरिटरी था, लेकिन 1992 में एक पार्लियामेंट में एक्ट आई थी जिसके तहत फिर भी ये पार्शल हाफ स्टेट जैसा बन गया। लेकिन आज जो दिल्ली की सबसे बड़ी समस्या है वो है कि दिल्ली के ऊपर एक नॉमिनेटेड व्यक्ति जो चुन के नहीं आया है, एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर बैठे हुए हैं, जो दिन रात चीफ मिनिस्टर के काम में अड़ंगा लगाते हैं। चीफ मिनिस्टर कहता है मैं अच्छी शिक्षा दूंगा, अच्छे शानदार स्कूल बनाऊंगा, वो कहते हैं नहीं बनने देंगे। मैं वो कहते हैं कि मैं बड़े बड़े अच्छे नए मोहल्ला क्लिनिक शुरू करूंगा, ऐसे कि नहीं दवाई नहीं पहुंचाएंगे। कहते हैं कि हम जल बोर्ड सीवर वगैरह का काम करेंगे, पानी पाइपलाइन पहुंचाएंगे, कि नहीं हम पैसे नहीं रिलीज करेंगे। तो ये व्यवस्था इसीलिए है क्योंकि लेफ्टिनेंट गवर्नर दिल्ली के अंदर बैठे हुए हैं। दूसरी चीज़ जो सबसे बड़ी समस्या दिल्ली की है वो है कानून व्यवस्था। लॉ एंड ऑर्डर दिल्ली का बद से बदतर होते जा रहा है। हर दिन आप देखेंगे कि इतने खून के मर्डर के वारदात हैं, चोरी चकारी होती है, रेप के इंसिडेंट्स होते हैं, और इसमें कहीं नहीं लगता कि दिल्ली पुलिस कहीं दिख भी रही है। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि दिल्ली पुलिस दिल्ली सरकार और दिल्ली के मुख्यमंत्री को नहीं रिपोर्ट करती, वो केंद्र सरकार अमित शाह जी को रिपोर्ट करती है। तो दिल्ली का व्यक्ति अगर उसको कंप्लेन करने जाना है या मदद मांगने जाना है तो क्या वो अमित शाह जी से मिलने जाएंगे? वो कहाँ पे मिलेंगे? तो इसलिए पूर्ण राज्य दिल्ली को मिलना बहुत जरूरी है और ये मांग हर पार्टी अपने मैनिफेस्टो में पहले रखती आ रही है, भाजपा भी रखती आ रही है। लेकिन जब से आम आदमी पार्टी दिल्ली सरकार में आ गई तो उसने अपना रुख ही बदल दिया। वो तो कहती कि दिल्ली के लोग सड़े मरे, हमें तो कोई परवाह नहीं, राज हम करेंगे, भले दिल्ली के लोग चुनकर भेजे केजरीवाल को, लेकिन राज हम करेंगे। ये गलत है।
आप लोग ये भी आरोप लगा रहे हैं यदि आम आदमी पार्टी जीत करके नहीं आती है तो दिल्ली का जो कार्य है वो रुक जाएगा, लेकिन सात सांसद दस सालों से देखा गया है, सात सांसद सांसद भाजपा की ही रही है, तो कैसे दिल्ली का कार्य रुक जाएगा यदि आम आदमी पार्टी जीत करके नहीं आती, क्योंकि लगातार आम आदमी पार्टी की तरफ से ये कहा जाता है।
नहीं, देखिए, आप देखते होंगे कि पिछले कुछ सालों से भाजपा ने ये ठान लिया है कि बस अब आम आदमी पार्टी ने जितना काम करना था कर दिया, और ऐसा तो नहीं हो सकता कि आम आदमी पार्टी स्कूल पे स्कूल बनाए जा रही है, मोहल्ला क्लिनिक, और हम कुछ नहीं बनाए। तो उनको करना ये चाहिए था कि अगर हम पाँच पाँच सौ स्कूल बना रहे हैं, वो पाँच हज़ार स्कूल बनाए, उनकी तो बड़ी सरकार है, देश की सरकार है। लेकिन उनकी जो सोच है, उनकी जो माइंडसेट है कि ये 500 स्कूल कैसे बना दिए, इनको एक भी स्कूल नहीं बनाने देंगे। और ये इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि इनके पास सांसद है, इनके पास एलजी है। तो ये जब अगर केजरीवाल जी के सांसद पार्लियामेंट में होते हैं तो निश्चित एलजी के ऊपर, केंद्र सरकार के ऊपर भी, भी दबाव होता है। और हमें तो पूरी उम्मीद है कि जिस हिसाब से ये चुनाव आगे बढ़ रहा है, हमें पूरा विश्वास है कि इंडिया गठबंधन की सरकार आ रही है केंद्र में और दिल्ली के भी सातों सांसद इंडिया गठबंधन और आम आदमी पार्टी Congress के होंगे। और जब ये होगा तब आप देखिएगा कि दिल्ली के लोगों की तकदीर बदल जाएगी।
जी, अब देखा गया है जब सुप्रीम कोर्ट से अरविंद केजरीवाल को जमानत दिया गया है, वो कैंपेन करते हैं, लोगों के बीच में जाते हैं, वो लगातार एक ही बात कहते हैं, यदि आप मुझे वोट दोगे तो मैं जेल नहीं जाऊंगा। क्या लगता है अरविंद केजरीवाल सिंपैथी लेने की कोशिश नहीं कर रहे हैं?
ये सिंपैथी की बात नहीं, अरविंद केजरीवाल जी ने बहुत गहरी बात बताई है लोगों को। देखिए, आज दिल्ली का बच्चा बच्चा जानता है कि दिल्ली का जो कथित शराब घोटाला है, जिसकी आड़ में एक पार्टी के, एक नेशनल पार्टी के तमाम शीर्ष नेतृत्व को आपने जेल में डाल दिया। अब ये ऐसा फर्जी घोटाला है कि जिसमें दो साल से जांच चल रही है, आठ से ज्यादा चार्जशीट लगा चुकी है ईडी, लेकिन एक चवन्नी का पैसा नहीं मिला उन्हें। देश के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ कि दो साल से किसी में जांच चल रही है, आप कह रहे मनी लॉन्ड्रिंग हो गई, पैसा का इधर उधर हो गया, लेकिन चवन्नी नहीं मिली। लेकिन फिर भी आपने एक नेशनल पार्टी के टॉप चार लीडर्स को जेल में डाल दिया। तो इस प्रकार का जो गंदी राजनीति भाजपा खेल रही है, इसको रोका जाएगा। हमें चाहिए कि ईडी और सीबीआई इस देश के जो ड्रग स्मगलर्स हैं, टेररिस्ट हैं, इन चीज़ के लिए ईडी का बनाया गया था। और वाकई में जो करप्ट पॉलिटिशियंस हैं, जिनके यहाँ से पैसा मिलता है, जमीन जायदाद मिलती है, अरे आम आदमी पार्टी फक्कड़ पार्टी है, ना कोई पैसा है, ना कुछ जायदाद है, ना कुछ है। और आप कह रहे हो जी आपने ही, मतलब आप एक झुग्गी वाले के जाके बोल देते हो कि नहीं आपने सबसे बड़ा स्कैम कर दिया, लेकिन अडानी को आप कुछ नहीं टच करोगे। तो ये ऐसी बात हो गई। मेरे ख्याल से लोग इसका मतलब समझ गए हैं और वो जान चुके हैं कि अब बहुत ज़्यादा हो गया है, मोदी जी की अति बहुत ज़्यादा हो गई है। उनको जिताया था लोगों ने, बहुत समर्थन दिया था लोगों ने, देश के लोगों ने, लेकिन इसलिए नहीं जिताया था कि देश में विपक्ष ही खत्म कर लो। इन्होंने इसलिए जिताया था कि महंगाई से लड़े, बेरोजगारी से लड़ा जाए, चीन जो घर के अंदर बैठ गया उसको बाहर ढकेला जाए। इन चीज़ों पे तो मोदी जी कुछ कर नहीं रहे हैं, और जो विपक्ष आवाज़ उठाता है तो उसको आप जेल में डाल देते हो, तो ये चलेगा नहीं अब।
देखा जाता है चुनाव में सभी पार्टियां दावे करती हैं, सभी अपना अपना मैनिफेस्टो भी रिलीज करते हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से भी दस गारंटियां दी गई, लेकिन इंडिया गठबंधन में कहीं Akhilesh Yadav हैं तो कहीं राहुल गांधी हैं, तो कैसे लगता है ये दस गारंटियों पे आम आदमी पार्टी कैसे काम करती है यदि वो सरकार में आएगी? क्योंकि सबका अलग अलग मत है, भाजपा लगातार आरोप भी लगा रही है कि इंडिया गठबंधन में एक मत से काम नहीं होता है, तो ये कैसे होगा? दस गारंटी पे आम आदमी पार्टी कैसे काम करेगी?
देखिए, ये इस, ये इस देश की खूबी है कि विविधता में एकता जिसे कहते हैं, तो इंडिया गठबंधन भी ऐसा एक गुलदस्ता है, इसमें हर रंग का आपको फूल मिलेगा। लेकिन ये सारे दल एकजुट इसलिए आए हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि देश से तानाशाही हटे, और जो वाकई में लोगों के मुद्दे हैं, कोई इंडिया गठबंधन का की पार्टी ये नहीं बोलेगी कि शानदार सरकारी स्कूल बनने चाहिए, हर गांव में बनने चाहिए, प्राइवेट से भी बेहतर। ये हमने गारंटी दी है। हमने कहा कि फ्री बिजली देंगे गरीबों को देश भर में, अगर दिल्ली में मिल सकती है, पंजाब में मिल सकती है, एक, एक दो और अन्य राज्य हैं जहाँ पे ऑपोजिशन की सरकारें कर रही हैं, तो देश भर में क्यों नहीं हो सकता? इसका पूरा खाका हमने बनाया है। हमने कहा है कि चीन को भारत की धरती से बाहर धकेलेंगे। हमने कहा है कि अग्निवीर योजना जिससे हजारों लाखों युवाओं की जिंदगी बर्बाद हो रही है, उसको खारिज करेंगे। तो ये मांग कई सारी ऑपोजिशन पार्टीज ऑलरेडी बात कर चुकी है और हमें पूरा विश्वास है, ये हमारी गारंटी, केजरीवाल की गारंटी है कि अगर इंडिया गठबंधन जीतती है तो ये 10 की 10 गारंटी, जिसमें पूर्ण राज्य का भी बात है, वॉशिंग मशीन और करप्शन की ये जो पूरा उन्होंने चक्कर बनाया है, चक्रव्यूह बनाया है, वो भी सारी चीज़ें तोड़ने का हमने इस पे गारंटी दी।
आपने वॉशिंग मशीन का जिक्र किया, इससे पहले भी देखा गया था आम आदमी पार्टी ऑफिस में एक वॉशिंग मशीन के माध्यम से आप लोग अपना विरोध दिखा रहे थे या जनता को जागरूक कर रहे थे। ये वॉशिंग मशीन का क्या सिस्टम है? आप लोग आरोप लगा रहे हैं कि जो भ्रष्ट नेता हैं BJP में जाते हैं तो ईमानदार बन जाते हैं, लेकिन वो BJP लगातार आप पे आरोप लगा रही है, तो ये वॉशिंग मशीन वाला क्या सिस्टम है?
देखिए, ये एक अद्भुत और आधुनिक वॉशिंग मशीन का आविष्कार मोदी जी ने किया। मुझे सुनने में आया कि इस साल का जो नोबेल प्राइज़ है फिजिक्स का और केमिस्ट्री का, दोनों मोदी जी को मिलने वाला है, क्योंकि इस प्रकार का वॉशिंग मशीन अब तक किसी ने सोचा, मतलब कल्पना भी नहीं करी थी कि इसमें आप एक साइड हिमंत बिस्वा शर्मा को डालेंगे, गंदे कुर्ते में पाँच हज़ार करोड़, दस हज़ार करोड़, बड़े बड़े घोटालेबाज अजीत पवार है, छगन भुजबल है, नारायण, सबको वॉशिंग मशीन में डाला। यहाँ से साफ सुथरे सफ़ेद कपड़े से बाहर आते हैं और जो जितना बड़ा भ्रष्टाचारी अंदर जाता है वो इतना बड़ा पदाधिकारी बन के आ जाता है। तो आपने छोटा भ्रष्टाचार किया तो आपको राज्यसभा की टिकट मिलेगी, आपने बड़ा किया भ्रष्टाचार तो फिर आपको डेप्यूटी सीएम बनाएंगे, अजीत पवार को डेप्यूटी सीएम बना दिया। लेकिन आपने अगर उससे भी बड़ा भ्रष्टाचार किया तो आपको असम का मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। तो मुझे नहीं लगता कि देश नहीं दुनिया में इसकी कल्पना नहीं की गई थी। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। मैं वाकई में मानता हूँ मोदी जी को, एक जो बड़ा काम जो किसी ने सोचा भी नहीं था जो उन्होंने बनाया कि वॉशिंग मशीन के आविष्कार किया, लेकिन इस वॉशिंग मशीन को तोड़ने का काम केजरीवाल और इंडिया गठबंधन करेगी।
देखा जाता है लगातार आम आदमी पार्टी दिल्ली के पुलिस पे भी सवाल खड़े करती है या फिर कानून व्यवस्था पे भी सवाल खड़ा किया जाता है। दस साल भाजपा के सांसद रहे हैं, पुलिस उनके हाथ में है, तो कैसा लगता है आपको उनका दस साल का जो काम है कानून का, तो क्यों सवाल खड़ा किया जाता है लगातार आप लोग खड़ा कर रहे हैं सवाल?
देखिए, ये सवाल मेरे ख्याल से आपको पूछना चाहिए था उनको। जब कोई जनप्रतिनिधि बनता है तो लोगों से ऑब्वियसली एक्सपेक्टेशन रहती है कि आप कुछ जनता के लिए काम करेंगे। दिल्ली के सातों सांसदों ने पिछले दस साल में, पाँच साल कुछ रिपीट भी हुए थे, कुछ लोग दस साल रहे, कुछ पाँच साल रहे, एक काम किया हो तो मुझे गिना दीजिए। दस साल अगर कोई कामकाज नहीं करता है, केवल और केवल ऐश और अय्यासी करता है सरकारी पैसों से, बंगला गाड़ी में बैठता है। मैंने एक अभी आंकड़ा हमने कुछ दिनों पहले जारी किया था कि पिछले पाँच साल की अगर हम बात कर ले 2019 से 2024 के बीच में भाजपा के दिल्ली के सांसदों के पास कुल 124 करोड़ का बजट आया था। एमपी लैड स्कीम होती, केंद्र सरकार बजट देती कि आप अपने क्षेत्र में खर्च कर सको, इसमें आप स्कूल बनाइए, क्लिनिक बनाइए, सीसीटीवी कैमरा लगाए वगैरह वगैरह। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये लोग इतने आलसी हैं, इतने कामचोर हैं कि 124 करोड़ में से इक्यासी करोड़ तो उन्होंने व्यर्थ कर दिए, स्पेंड ही नहीं किए। बोला कि नहीं करना है काम, इतना काम क्यों करेंगे भैया, केजरीवाल तो कर रहा है ना, केजरीवाल को काम करने तो हम तो बैठे बैठे रोटी खाएंगे और जनता के मुद्दों पे काम करने की जरूरत नहीं है। तो ये इन, ये रियलिटी है। अगेन मैं ये एक्यूजेशन नहीं कर रहा हूँ, ये डेटा सारा सार्वजनिक हमने किया है। तो ये दिखाता है कि लॉ एंड ऑर्डर तो दूर की बात है, एक भी ऐसा मुद्दा हो, एक भी ऐसा काम हो जो दिल्ली के सांसदों ने किया हो तो मुझे बता दीजिए, लेकिन कुछ नहीं किया तो इसलिए जवाब अब जनता देगी वोट के माध्यम से।
इलेक्ट्रॉन बॉन्ड पे देखा गया है लगातार विपक्ष सवाल खड़ी कर रही है, BJP कह रही है कि चुनाव का मुद्दा बनाया जाता है, सुप्रीम कोर्ट भी आदेश जारी किया था इलेक्ट्रॉन बॉन्ड को लेकर के। तो क्या लगता है वाकई में विपक्ष इलेक्ट्रॉन बॉन्ड को मुद्दा बनाना बनाने की कोशिश कर रही है?
इलेक्टोरल बॉन्ड तो मुद्दा बन ही गया है ना। और मुझे ये जानकर ताजुब हो रहा है कि जिस स्कीम को सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने कहा है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ये पूरा इलेक्टोरल बॉन्ड का जो माध्यम से इन्होंने चोरी चकारी आठ हजार करोड़ का स्कैम बताया जाता है, भाजपा को आठ हजार करोड़ इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए मिले और किन किन कंपनियों से मिले वो भी मैं बता देता हूं। लेकिन जिस स्कीम को सुप्रीम कोर्ट कहती है कि ये बिल्कुल पूरी तरह से असंवैधानिक है, इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, इसमें चोरी चकारी हो, होती है, तो भाजपा अभी भी कहती है कि नहीं जी हम तो इलेक्टोरल बॉन्ड को वापस लाएंगे। मतलब इससे ज्यादा बेशरम पार्टी जो खुलेआम भ्रष्टाचार का सपोर्ट करती है और कहती है कि नहीं हम सुप्रीम कोर्ट की भी नहीं सुनेंगे, तो मुझे नहीं लगता आ, आ, ऐसी इससे भी ज़्यादा भ्रष्टाचारी पार्टी अभी तक जन्म लिया है। अब सवाल होता है ये आठ हज़ार करोड़ का स्कैम क्या है? ये वो स्कैम है जहां पे भाजपा ने जिन जिन पार्टी जिन जिन कंपनियों को ठेके दिए थे इनकी सरकारों ने, केंद्र में हो या कहीं और पे हो, सरकार ने ठेके दिए और सामने से भाजपा ने पैसे लिए उन कंपनियों से। दूसरी ऐसी एक श्रेणी है कि कई कंपनियों पे जब सीबीआई, ईडी, आईटी की रेड लग जाती है तो उन पे केस बंद हो जाते हैं जब वो पैसा दे देते हैं, चंदा दे देते हैं भाजपा को। अरे इससे ज्यादा आप वसूली, ये तो वसूली बाबा आप बन गए कि आपने सीबीआई भेजी, साथ में सीबीआई इलेक्टोरल बॉन्ड दस करोड़ के लेके आई, कुल ट्वेंटी सेवन हंड्रेड सत्ताईस सौ करोड़ रुपए भाजपा ने उगवाई करी है उन कंपनियों से जहां सीबीआई और ईडी की रेड पड़ी थी। तो ये तो दिखाता है, और मेरे ख्याल से जब इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी चार जून को, सबसे पहला करप्शन का इन्वेस्टिगेशन जो खुलेगा वो इलेक्टोरल बॉन्ड। और वो एक स्कैम नहीं है, सैकड़ों स्कैम है। हर पैसा जो भाजपा को मिला इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए, सैकड़ों ऐसे ट्रांजैक्शन है, हर ट्रांजैक्शन एक स्कैम है। इन सब की गहराई से जांच होगी और हर भ्रष्टाचारी को जेल में हम डालने का काम करेंगे।
आप लोग का कहना है चार जून को आपकी सरकार बन रही है, लेकिन भाजपा लगातार दावे करते हुए नजर आ रही है कि चार सौ पार, चार सौ पार, चाहे जिस राज्य में जाए, जब मोदी जी कैंपेन करते हैं या फिर कोई भी कैंपेन करते, चार सौ पार के दावे लगातार करते हुए नजर आ रहे हैं। क्या लगता है आपको, क्या चार जून को वाकई में इंडिया अलायंस आएगा या फिर भाजपा ही रिपीट करेगी?
मैं केवल इतना कहूँगा कि ये 400 पार का नारा जब मोदी जी ने शुरुआत में दिया था तो लोग सुन भी रहे थे, समझ भी रहे थे कि ये क्यों कह रहे हैं 400 पार 400 पार। और फिर जैसे चुनाव आगे बढ़ता गया तो उनके बोल कैसे बदले आप ये देख लीजिए। मोदी जी अब मंगलसूत्र की बात कर रहे हैं, गाय भैंस की बात कर रहे हैं, घुसपैठियों की बात कर रहे हैं, इधर उधर की सब चीजों की बात कर रहे हैं। ये काम ये नहीं बोल रहे हैं कि उन्होंने क्या काम किया। तो अब इनको भी पता है, देश को भी पता है कि पूरी तरह से जुमला है। जितने भी समीकरण, जितने भी सर्वेज हमने देखे हैं, वो सब कह रहे हैं कि भाजपा और एनडीए टोटल मिला के 200 से 220 सीट के बीच में सिमट रही है। इंडिया गठबंधन 300 से ज्यादा सीट से जीत कर आएगी और एक मजबूत सरकार इस देश को देगी।
जी, एक आखिरी सवाल, लगातार देखा जाता है महिला सशक्तिकरण की बात सभी पार्टियां करती है, चाहे आम आदमी पार्टी हो या फिर भाजपा हो, सभी पार्टियां महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से एक हज़ार रुपये हर एक महिला को देने की बात भी करें, ये कैसे होगा और कब से ये चीज़ शुरू होगा, क्योंकि काफ़ी दिनों से ये चल रहा है, तो ये कब से लागू होगा और कैसे होगा, सबसे बड़ा सवाल।
हाँ नहीं, देखिए कैसे तो ये स्कीम बनाई है, जैसे आम आदमी पार्टी ने महिलाओं के लिए फ्री बस यात्रा करी थी, तभी भी लोगों ने पूछा अरे ये तो हो ही नहीं सकता, हमने कर दी। सरकार से प्रॉपर एक स्कीम बनती है, इसकी रूपरेखा बनती है, कैबिनेट में पास होती है और फिर वो लागू होती है। तो ये स्कीम हमने बजट सत्र जो था मार्च के महीने में 2024 में, बजट सत्र में इसको पास कराया था। मतलब इस साल के लिए इस स्कीम के लिए पैसे ऑलरेडी आवंटित हो चुके हैं, इस स्कीम की पूरी रूपरेखा भी बन चुकी है, लेकिन क्यों जो कि अभी चुनाव घोषित हो गए तो ये स्कीम अभी पास होने की बारी है। तो जैसे चुनाव खत्म होते मुझे लग रहा है कि अगले दो महीनों के अंदर ये स्कीम भी पास हो जाएगी और लागू भी हो जाएगी। और उसके बाद मेरे ख्याल से इस देश की ये सबसे प्रभावी महिला सशक्तिकरण की स्कीम के रूप में जानी जाएगी। हर महिला जो 18 साल से जिसकी उम्र ज़्यादा है, उसमें कोई क्वालिफाइंग क्राइटेरिया नहीं है, दिल्ली की वोटर होनी चाहिए, आपको हजार हजार रुपए आपके खाते में हर महीने विदाउट फेल अरविंद केजरीवाल जी की सरकार डालेगी। और ये आप समझ सकते हैं कि हमारी बहनों के लिए, हमारी माताओं के लिए कितनी बड़ी बात है, जो छोटी-छोटी चीज़ों के लिए उनको किसी और के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है। अगर किसी बेटी को पढ़ाई के लिए, ट्यूशन के लिए भी अगर पैसे चाहिए होते हैं, कॉलेज के पढ़ने के लिए, कॉलेज जाने के लिए, आने जाने के लिए, वो भी पैसे नहीं मिलते हैं। लेकिन अब उनका भाई, उनका बेटा अरविंद केजरीवाल उनके लिए ये हज़ार हज़ार रुपये हर महीने पहुंचाता रहेगा।
आम आदमी पार्टी पे लगातार भाजपा आरोप लगाती है, लेकिन आज सुधांशु त्रिवेदी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक कहा कि जिस तरह से हाईकोर्ट का फैसला है मनीष सिसोदिया को लेकर के, एक बड़ा तमाचा लगा है, अब भाजपा का कहना है, आप क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, ये पीएमएलए कानून के तहत बेल मिलना असंभव है, है ना। ये कानून ही इसलिए बनाया गया है कि जितने भी विपक्षी नेताओं को आप एक फर्जी केस डाल दो और जेल में बंद कर दो, और मुकदमा तो चला ही नहीं है इस केस में, अभी तक मुकदमा ही नहीं चला है। तो सुधांशु त्रिवेदी कैसे कह रहे हैं कि अरे इतना बड़ा घोटाला हो गया? अगर आपको लगता है इतना बड़ा घोटाला गया तो मुझे बताइए दो साल से आपने मुकदमा क्यों नहीं शुरू किया है? आपकी मंशा है कि पीएमएलए कानून के तहत बस आप जेल में बंद कर दो, मुकदमा शुरू ही ना करो और इनको बेल ही ना मिले और फिर आप ढिंढोरा पीटते रहो। मेरे ख्याल से देश के लोग बेवकूफ़ नहीं हैं, वो जान चुके हैं कि ये पूरा का पूरा फर्जी घोटाला है। और आज नहीं तो कल सारे लोग, जितने भी लोग अभी मनीष सिसोदिया जी हैं, सत्येंद्र जैन हैं, ये सारे लोग बाहर आएंगे और फिर सारा के सारी चीज़ मतलब साफ हो जाएगी।
जी बिल्कुल, धन्यवाद जी हमारे साथ बात करने के। आम, आम आदमी पार्टी से वरिष्ठ नेता Jaismeen Shah थे। इनका साफ तौर पे कहना है कि सभी पार्टियां दावे ऐसे ही करती हैं, लेकिन जनता सब कुछ जानती है किसके दावे में सच्चाई है और किसके दावे में सिर्फ झूठ है। ये तो चार जून को साफ होगा कि जनता क्या देखती है। कैमरामैन देवेंद्र के साथ मैं दीपक झा, दिल्ली, Bharat Samachar.